अगर आप बहुत ज़्यादा पतले दुबले हैं और तेज़ी से अपना वजन बढ़ाना चाहते हैं तो आपने एकदम सही वीडियो पर क्लिक किया है। आज मैं आपको एक ऐसा तरीका बताऊंगा जिससे आप घर की चीज़ों से ही ये वाला लड्डू बनाएंगे और अगर आप इसे रोजाना खाएंगे तो सात दिन के अंदर अंदर आपको रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। इस लड्डू को खाने के बाद आपको कोई भी साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलेगा। अगर आपके जोड़ों में दर्द होता है, आपके सिर में दर्द होता है या फिर आपको किसी भी तरीके की कोई छोटी मोटी बीमारी है, वो भी इससे खत्म हो जाएगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर करें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। चलिए अब इसको बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमने एक कढ़ाई को गैस चूल्हे पर गर्म होने के लिए रख दिया है। इसको जैसे कि आप गर्म कर लेते हैं, इसमें आपको कोई भी घी या फिर तेल इस्तेमाल नहीं करना है। सबसे पहले हमने लिए हैं 50 ग्राम कद्दू के बीज। कद्दू के बीज को आपको कढ़ाई या फिर आपके पास जो भी बर्तन होगा उसमें आपको डालना है और इसको अच्छी तरीके से भूनना है। याद रखें इसमें आपको किसी भी तरीके का तेल का या फिर घी का इस्तेमाल नहीं करना है। आगे मैं आपको बताऊंगा क्या क्या आपको इस्तेमाल करना है। इसके साथ हमने पचास ग्राम मगज, खरबूजे या फिर तरबूज का आप बीज ले सकते हैं, उसको डाल के भी आपको भूनना है। तो हमने यहाँ पर पचास पचास ग्राम तरबूज और खरबूजे के बीज लिए हैं। इन दोनों को हमें इसमें डालने के बाद अच्छी तरीके से भून लेना है, लेकिन हमें इसमें तेल का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना है। ध्यान से समझना, जो जो मैं आपको स्टेप बता रहा हूँ जब भी आपको इससे फायदा होगा। अब हमने इन्हें अच्छी तरीके से भून लिया है, इसे किसी एक बर्तन में निकाल लेना होगा। इसके बाद जैसे कि आप देख सकते हैं ये अच्छी तरह से भुन चुके हैं। अब इसके बाद हमें लेना होगा गोला। तो ये हमने लगभग डेढ़ सौ ग्राम गोला लिया है। इसको हमने इस तरीके से इसके स्लाइस बना लिए हैं। इसको भी हम इसी तरीके से भूनेंगे। इसमें काफी मात्रा में ऑयल होता है, इसमें हमें ऑयल डालने की कोई जरूरत नहीं है। फटाफट से हम इसको भी भून लेते हैं। तो ये भी अच्छी तरह से भुन चुका है, इसको भी हम किसी एक बर्तन में निकाल लेंगे। तो जो जो चीजें मैं डाल रहा हूँ सब मैं आपको बता रहा हूँ। अब दोस्तों अगली चीज हम ले रहे हैं खसखस। अगर आपको नींद कम आती है तो आप इसका इस्तेमाल जरूर करें। तो इसको भी हमें इसी तरीके से भून लेना होगा। अभी तक हमने बिल्कुल भी घी या फिर तेल का इस्तेमाल नहीं किया है, लेकिन आगे हम इसमें तेल का और घी का इस्तेमाल करेंगे। तो चलिए हम इसको भी अच्छी तरीके से भून लेंगे। अगली चीज हमने ली है दो चम्मच सौंफ और दो चम्मच धनिया। तो इसको भी हमें बिना किसी घी बिना किसी तेल के ही भूनना है। तो चलिए हम इसे भी फटाफट से भून के आपको दिखा देते हैं। सौंफ धनिया को हमने अच्छी तरह से भून लिया है, इसको भी हम निकाल लेते हैं। इसके बाद हमारी कढ़ाई पहले से ही गर्म है, इसमें हमने दो चम्मच देसी घी डाला है। इसके बाद हम इसमें डालेंगे मखाने। मखाने खाने के कई फायदे होते हैं, जैसे कि इसमें कार्बोहाइड्रेट, फाइबर और प्रोटीन प्रचुर मात्रा में होता है। तो इसको हम अच्छी तरीके से फ्राई कर लेते हैं। कढ़ाई में घी बचा हुआ है, इसमें हम 50 ग्राम बादाम और 50 ग्राम काजू की गिरी डालेंगे, क्योंकि ये भी health के लिए काफी फायदेमंद होती है। इसको भी हम अच्छी तरीके से फ्राई करेंगे। तो मैं आपका ज्यादा समय नहीं ले रहा हूँ, इसलिए मैं फटाफट से आपको सभी चीजें फ्राई करके दिखा दे रहा हूँ। तो इनको भी अच्छी तरीके से फ्राई करके इसी बर्तन में निकाल लेना होगा। कढ़ाई में जितना भी घी था वो सभी खत्म हो चुका है, इसीलिए हम इसमें दो चम्मच घी और ऐड कर रहे हैं। घी को अच्छी तरह से आपको गर्म कर लेना है। जैसे कि घी गर्म हो जाता है, इसके बाद हम इसमें 200 ग्राम गोंद ऐड करने वाले हैं। गोंद को हमने एक दिन के लिए धूप में सुखाने के लिए रख दिया था। थोड़ा थोड़ा करके गोंद इस घी में डालेंगे और गोंद खीलों की तरह खिल जाएगा। गोंद खाने के कई फायदे होते हैं। अगर मैं आपको सभी फायदे गिनाने लगूंगा तो वीडियो काफी लंबी हो जाएगी। गोंद खाने से आपके जोड़ों के दर्द से आपको छुटकारा मिलता है, आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है, आपकी कमजोरी दूर होती है, हार्ट के लिए भी अच्छा होता है, महिलाओं के लिए भी काफी फायदेमंद होता है। कढ़ाई में हम दोबारा से एक चम्मच देसी घी डालेंगे। देसी घी जैसे कि गर्म हो जाता है, इसके बाद हम इसमें एक कटोरी खजूर डालेंगे। तो खजूर के अंदर जितने भी बीज होते हैं उनको हमने पहले से ही निकाल दिया है। इसको भी हमें अच्छी तरीके से इसमें भूनना होगा। तो खजूर खाने के मैं आपको थोड़े से फायदे बता देता हूँ। खजूर खाने से कमजोरी आपकी दूर हो जाती है और थकान भी मिट जाती है। खजूर का सेवन करने से आपकी त्वचा और बालों की health भी काफी अच्छी रहती है।
एनीमिया की शिकायत होने पर खजूर तेजी से खून की कमी को पूरा करता है। खजूर खाने से कब्ज की समस्या दूर होती है क्योंकि इसमें मौजूद फाइबर मल को भारी बनाकर शरीर से बाहर निकाल देता है। खजूर का सेवन करने से कोलेस्ट्रॉल भी नियंत्रण में रहता है। अब इसके बाद दोस्तों हमने जो स्टार्टिंग में बीजों को अच्छी तरह से भूना था उनको हमें मिक्सी के जार में ग्राइंड करना होगा। तो हम सभी बीजों को मिक्सी के जार में डाल देंगे और इसको अच्छी तरह से ग्राइंड कर लेंगे। तो वीडियो काफी लंबी ना हो इसीलिए मैं आपको थोड़ा इसको शॉर्ट शॉर्ट में दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर हमने इसको अच्छी तरह से ग्राइंड कर लिया है। तो हमने इसको मतलब थोड़ा मोटा ही रखा है, हमें ज्यादा बारीक इसको नहीं पीसना है। इसको हम किसी एक बर्तन में लोट लेंगे। और इसके बाद हमारे पास जो नारियल था, नारियल को भी हमें इसी तरीके से ग्राइंड कर लेना होगा। तो नारियल भी मतलब जब आप इसे ग्राइंड करेंगे इसमें काफी मात्रा में ऑयल होता है, तो इसको भी हम फटाफट से ग्राइंड कर लेते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं इसको भी हमने मतलब थोड़ा सा मोटा ही पीसा है। और इसके बाद अब हम इसमें डाल रहे हैं काजू और बादाम। काजू और बादाम को भी हमने पहले ही फ्राई कर रखा है। और इसके साथ हम इसमें डाल रहे हैं थोड़े से छुआरे। तो हमने पचास ग्राम छुआरे लिए हैं जिसकी गुठलियों को हमने पहले से ही निकाल दिया है। इसको भी हम मिक्सी के जार में डाल देते हैं। इसके साथ हम इसमें मखाने जो हमने फ्राई किए थे उन मखानों को भी हमें इन तीनों चीजों को एक साथ पीस देना होगा, इन चारों चीजों को। अब दोस्तों हमने मखाने और जो हमारे पास गोंद था उसको भी हमने अच्छी तरह से पीस लिया है। तो मैंने आपको नहीं दिखाया है लेकिन मैंने पहले से ही गोंद को पीस के रख लिया था क्योंकि उसमें काफी समय लगता। इसके साथ ही जो हमारे पास सौंफ धनिया है उसको भी हमें पीसना होगा, लेकिन इसके साथ ही हम इसमें दस इलायची या फिर आठ इलायची आप फ्लेवर के लिए डाल सकते हैं। इसके साथ ही हम इसमें आधा चम्मच दखनी मिर्ची भी डाल रहे हैं, सिर्फ आधा चम्मच ही हमें इसे डालना है और इसको भी हम अच्छी तरह से पीस लेते हैं। तो अच्छी तरह से पीस चुका है और सभी चीजों को हमें इसी तरीके से पीस के रख लेना है। तो हमारा सब सामान यहाँ पर तैयार है। अब हम इसमें क्या करेंगे, हमारे पास जो ये गोंद है इसको भी हम इसमें डाल देंगे और फिर क्या करेंगे, इन सभी सामानों को हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों सिर्फ हमने जो हमारे पास खसखस थी उसको हमने नहीं पीसा है, बाकी हमने सभी चीजों को पीस लिया है। इसीलिए हम खसखस को ऐसे ही साबुत इसमें डाल रहे हैं और इसको भी हम अच्छी तरीके से हाथ की मदद से मिला लेंगे। इसके साथ ही जो हमारे पास खजूर थी उस खजूर को हम डाल के इसमें अच्छी तरह से हमें मिक्स करना होगा। इसमें थोड़ा पाँच दस मिनट आपको लग सकते हैं। तो चलिए हम फटाफट से इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। सभी चीजों को हमने अच्छी तरह से मिला दिया है, लेकिन अभी इसके लड्डू नहीं बन पा रहे हैं। इसकी वजह यह है इसमें थोड़ा चिपचिपापन कम है, तो इसीलिए दोस्तों हम इसमें एक कटोरी खजूर और ऐड कर रहे हैं जिससे कि हमारे लड्डू अच्छी तरह से बन जाए। तो अब दोस्तों फाइनली अब हम इसके लड्डू बना सकते हैं क्योंकि अब इसमें काफी मात्रा में चिपचिपापन आ चुका है और जैसे कि आप देख सकते हैं इसके लड्डू भी आसानी से बन रहे हैं। तो इसी तरीके से हमें इसके सभी लड्डू बना के तैयार रख लेने हैं। और याद रखें इसमें आपको पानी का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना है क्योंकि अगर आप इसमें पानी का इस्तेमाल करेंगे तो ये खराब हो जाएगा। अगर आप इसमें पानी का इस्तेमाल नहीं करेंगे तो आप इसे काफी दिनों तक स्टोर करके भी रख सकते हैं।
तो दोस्तों फाइनली हमारे लड्डू बनकर रेडी हो चुके हैं। अगर आप बहुत ही पतले दुबले हैं तो आप रोजाना इस लड्डू का सेवन कर सकते हैं दूध के साथ। इससे आपके शरीर में इतनी ताकत आ जाएगी कि कुछ ही दिनों में आपके शरीर में जितनी भी कमजोरी होगी वो सभी दूर हो जाएगी। आपके शरीर में जो छोटी मोटी कमी होती है वो सभी पूरी हो जाएंगी। तो दोस्तों इस तरीके से आप इस लड्डू को आसानी से बना सकते हैं। और ये लड्डू अब हमने इसका जो वजन तोला है वो लगभग एक किलो से ज्यादा है। तो इसी तरीके से आप बहुत ही कम पैसों में इन लड्डू को तैयार कर सकते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो आप इसे लाइक शेयर जरूर करें। तो आज की हमारी रेसिपी कैसी लगी नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। आज की वीडियो में इतना ही। Thank you for watching.